Okay students, please like my video, subscribe करो मेरे चैनल को, अपने दोस्तों को भी बताओ, ठीक है। Thank you very much. Okay okay students, तो question 2, write following compound sentence symbolically बोला है, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी वर्ड है, एंड है, और है, इफ है, ऐसे वर्ड है, ठीक है। तो ये सबको पहले समझेंगे, बेसिक में जाएंगे, उसके बाद ही ये सॉल्व करेंगे। ओके, तो पहले बेसिक पे जाते हैं। ओके स्टूडेंट, तो पहले एटॉमिक या सिंपल स्टेटमेंट क्या है देखते हैं, फिर कंपाउंड स्टेटमेंट क्या है देखते हैं पहले, ठीक है। तो एटॉमिक या सिंपल स्टेटमेंट यानी कि statement that can not be broken down into two और मोर स्टेटमेंट, इसको हम ब्रेक नहीं कर सकते। जैसे कि स्माइल इज ब्यूटीफुल, इसको ब्रेक नहीं कर सकते टू स्टेटमेंट में। गॉड इज लव या फोर प्लस थ्री एट, ये स्टेटमेंट आएगा, फॉल्स है, यहाँ पे 8 है तो भी आएगा, ठीक है, क्योंकि स्टेटमेंट है, फॉल्स स्टेटमेंट है। And last David and Peter are twins लिखा है, ठीक है, यहाँ पे एंड वर्ड है बट स्टिल ये बनेगा सिंपल स्टेटमेंट बनेगा। ओके, तो अभी कंपाउंड स्टेटमेंट देखते हैं। ओके, तो अभी कंपाउंड स्टेटमेंट में जाते हैं, ठीक है। तो compound statement, it is a statement that can be broken down. Okay, इसको हम ब्रेक कर सकते हैं, दो स्टेटमेंट या मोर स्टेटमेंट में ब्रेक कर सकते हैं, तो उसको हम कंपाउंड स्टेटमेंट बोलेंगे। और basically statements are connected by logical connective, logical connective से कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ये स्टेटमेंट 1 है, ये स्टेटमेंट 2 है, इसको कनेक्ट किया हमने, ये कंपाउंड बनेगा। ये स्टेटमेंट 1 है, स्टेटमेंट 2 है, लॉजिकल कनेक्टिव और से कनेक्ट किया तो ये बनेगा कंपाउंड स्टेटमेंट। ये स्टेटमेंट 1 है, स्टेटमेंट 2 है, और इसको हमने ये लॉजिकल कनेक्टिव है, ये लॉजिकल कनेक्टिव से कनेक्ट किया तो कंपाउंड स्टेटमेंट बनेगा। और यहाँ पे लॉजिकल है बट स्टिल क्योंकि ये ट्रिकी है तो ये नहीं आएगा, ठीक है, ये कंपाउंड नहीं बनेगा, ये कंपाउंड नहीं बनेगा, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ में आया। तो ये एग्जाम्पल है कंपाउंड स्टेटमेंट का, ठीक है। तो अभी हम क्वेश्चन 2 करते हैं। ओके ओके, तो लॉजिकल कनेक्टिव्स क्या है? It is a word और phrase that joins two statement. Types of logical connective है एंड और कंडीशनल में इफ देन वर्ड आएगा, बाई कंडीशनल में इफ एंड ओनली इफ आएगा, नॉट में, नेगेशन में नॉट आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सिंबल है, एंड के लिए सिंबल आएगा, और के लिए सिंबल आएगा, कंडीशनल या if then के लिए ये सिंबल आएगा, ऐसे या फिर ऐसे, बाई कंडीशनल के लिए डबल एरो, ऐसे या फिर ऐसे, नॉट में वो सिंबल आएगा, ठीक है। तो ये है टाइप्स ऑफ लॉजिकल कनेक्टिव्स, ठीक है। तो अभी एक एक करके हम इसको डिटेल में जाते हैं, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले एंड पे जाते हैं। तो एंड का सिंबल ऐसे आएगा और कोड टू रिमेंबर, तो ऐसे याद करो एंड, ठीक है, ऐसे याद करो। और ये सिंबॉलिकली ऐसे आएगा। क्या क्या वर्ड आएगा इसमें, एंड में एंड आएगा, but, but, yet, yet, still, in spite of, though, even though, moreover, in addition to, while, because, when, so, neither, nor, ये सब आया मतलब एंड है और ये सिंबल यूज करना है, ठीक है। तो एग्जांपल दिया, she is rich but yet honest, God is kind and great, David neither likes football nor cricket, neither nor, neither nor आया तो एंड ही यूज करना है, ठीक है। तो ये अच्छी तरह समझ लो, इफ यू वांट इसका स्क्रीनशॉट ले लो, काफ़ी काम का चीज़ है, ठीक है। तो अभी हम और पे जाते हैं। ओके, तो अभी और पे जाते हैं। तो और का सिंबल ऐसे आएगा और उसको रिमेंबर करने के लिए कोड टू रिमेंबर कैसे याद करना है, इसको ऐसे याद करना है, ठीक है। तो ये सिंबल और के लिए आएगा। वर्ड्स यहाँ पे ज़्यादा वर्ड्स नहीं है, और आएगा आइदर और, ये वर्ड आ सकता है, मतलब ये और स्टेटमेंट है। एग्जाम्पल है मुंबई इज इन महाराष्ट्र, यहाँ पे और है दिल्ली इज इन इंडिया, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड एग्जाम्पल है either you come inside और you go out, ठीक है। तो ये सिंपल एग्जाम्पल है और का, ठीक है। तो अभी कंडीशनल का देखते हैं। ओके, तो अभी कंडीशनल पे जाते हैं, इसको इम्प्लीकेशन पे बोलते हैं। इसका सिंबल ऐसे आएगा या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं। इसका कोड टू रिमेंबर कंडीशनल में ये ऐसे दिमाग में फिट करो, टी पे ये एरो का फिट करो। क्या क्या वर्ड्स आ सकता है, यहाँ पे if then आएगा, ये ऐसे आएगा, इफ आएगा, प्रोवाइडेड, सफिशिएंट या ओनली if, ठीक है। ये सब आया मतलब कंडीशनल है, सिंगल एरो यूज करना है, ठीक है। अभी यहाँ पे एग्जाम्पल है if you work hard then you will get good marks, ठीक है। तो इफ है देन है, तो ये यहाँ पे फिट हो गया। They will succeed provided they work honestly, तो प्रोवाइडेड यहाँ पे फिट होता है, ठीक है। तो ये सब आएगा मतलब कंडीशनल है, ठीक है। तो इसका आंसर ऐसे आएगा पी एरो क्यू, ओके, तो अभी नेक्स्ट वाला पे जाते हैं, बाय कंडीशनल पे। ओके स्टूडेंट्स, तो अभी बाय कंडीशनल पे जाते हैं, यानी डबल इम्प्लीकेशन। इसका सिंबल ऐसे आएगा, डबल एरो, या फिर ऐसे आएगा। तो code to remember, by condition में यहाँ पे बाय लिखा हमने, तो ये एरो को बस डबल करना है, ये आपके दिमाग में रहना चाहिए, ठीक है। तो स्टेटमेंट ऐसे आएगा, तो क्या क्या वर्ड्स आएगा, नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन आएगा, and if and only if आया मतलब ये एरो यूज करना है, डबल एरो। एग्जाम्पल है milk is white, if and only if the sun rises in the east. तो इसका आंसर आएगा पी, ये पूरा का आएगा पी, इसके लिए आएगा डबल एरो और उसके लिए आएगा क्यू। तो ऐसा सॉल्व करना है, ठीक है। तो डिटेल में करेंगे। तो अभी नेक्स्ट पे जाते हैं। ओके, तो अभी नेक्स्ट नेगेशन पे जाते हैं। नेगेशन का सिंबल ऐसे आएगा, कोड टू रिमेंबर काफ़ी इजी है। इसको एन को हम ऐसे समझेंगे और ऐसे याद करेंगे, ठीक है। तो क्या क्या वर्ड आएगा, not, never, all negative words यहाँ पे फिट होगा नेगेशन पे। एग्जाम्पल है God never fails, Delhi is not in India, ये भी आएगा, ठीक है। ये फॉल्स है तो अभी आएगा और इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो अभी हम एक्सरसाइज में जाते हैं। ओके ओके, तो राइट कंपाउंड स्टेटमेंट सिंबॉलिकली बोला है। फर्स्ट क्वेश्चन है Nagpur is in Maharashtra and Chennai is in Tamil Nadu. तो पहले इसको ब्रेक करेंगे। ओके, तो हम इस स्टेटमेंट को ब्रेक करेंगे, इसको लेट पी बोलेंगे, let P Nagpur is in Maharashtra and Chennai is in Tamil Nadu. ये सेकंड पार्ट को क्यू लेंगे, ठीक है। और सिंबॉलिक फॉर्म में अभी पहले यहाँ पे पी लिखना है और यहाँ पे क्यू लिखना है। अभी पी बीच में क्या है, इधर कौन सा वर्ड है, एंड है, तो एंड का सिंबल आपको आना चाहिए। तो एंड के लिए ये सिंबल है, हो गया, ठीक है। सो सिंपल है। तो बस ये सिंबल्स आपको आ गया, मतलब ये सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट वन का ये आंसर है। अभी सेकंड पे जाते हैं। ओके, तो सेकंड प्रॉब्लम है ट्रायंगल इज इक्विलेटरल और आइसोसेलेस। तो इसको ब्रेक करेंगे, let P triangle is equilateral बोलेंगे, क्यू में वापस लिखेंगे ट्रायंगल इज आइसोसेलेस, ऐसे लिखना है, ठीक है। तो इसको लिखेंगे पी और यहाँ पे क्यू लिखेंगे। ये दोनों स्टेटमेंट के बीच में कौन सा वर्ड है, और है, तो और के लिए क्या सिंबल है, ओके, तो बस ऐसे सॉल्व करना है। तो अभी थर्ड प्रॉब्लम पे जाते हैं। ओके, तो अभी थर्ड प्रॉब्लम करते हैं। तो angle is right angled if and only if it is a measure of 90 degree बोला है। तो हम फर्स्ट स्टेटमेंट इसको लेंगे लेट पी करके, एंड क्यू को the angle is a measure of 90 degree बोलेंगे। और ये दो स्टेटमेंट को ज्वाइन किया कौन सा वर्ड, ये if and only if, if and only if आएगा तो क्या करना है, डबल कोटेशन। तो सिंबॉलिक फॉर्म पी लिखना है, क्यू लिखना है, पी ये आएगा एंड क्यू ये आएगा, इसके बीच में क्या है, इफ एंड ओनली इफ का सिंबल है डबल एरो, बस ये लिखना है, ठीक है। अभी हम फोर्थ प्रॉब्लम पे जाते हैं। ओके ओके, तो अभी फोर्थ वाला है angle is neither obtuse nor acute. तो नेदर नॉर किस पे आता है आपको याद रखना चाहिए, मैंने बताया तो एंड पे आता है, ठीक है। तो सबसे पहले पी को लो, एंगल इज ऑब्ट्यूस बोलो, क्यू को एंगल, एंगल इज एक्यूट बोलो, ठीक है, एंगल इज एक्यूट बोलो। उसके बाद नेदर नॉर आएगा, ठीक है। तो इसको पहले लिख लो symbolic form P and Q, बीच में क्या आएगा और देखते हैं। तो यहाँ पे नेदर नॉर यानी एंड पे आएगा, तो यहाँ पे दिखा रहा हूँ, देख लो, ठीक है। तो नेदर नॉर एंड पे आएगा, ठीक है। तो ये एंड ये सब वर्ड आएगा, मोर नेदर नॉर एंड में आएगा, नेदर नॉर के लिए ये सिंबल आएगा, नेगेशन एंड एंड का सिंबल ही आएगा, एंड आएगा और वापस नेगेशन नेदर नॉर के लिए। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो नेदर नॉर का क्या आएगा, तो नेदर नॉर ये आएगा नेगेशन, बीच में एंड नेगेशन, नेदर नॉर का ऐसे आएगा, ठीक है। तो सिंबॉलिक फॉर्म, तो बीच में क्या करना है, बीच में इसको लिखना है, बाद में इसको इधर फिट करना है, इसको इसके आगे लिखना है, ठीक है। तो ये तुम्हारा सिंबॉलिक फॉर्म है, नेदर नॉर का ऐसे आएगा, याद रख लो, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आया। अभी नेक्स्ट प्रॉब्लम पे जाते हैं। ओके ओके, तो फिफ्थ वन है, if triangle ABC right angle at B then measurement of A plus measurement of C equal to 90 degree बोला है। तो इसको ब्रेक करेंगे दो स्टेटमेंट में। तो पहले पी लेंगे, if triangle sorry इफ नहीं आएगा, only triangle A B C right angle at B लिखना है, इसको लिखना है, एंड क्यू में इसको लिखना है, ठीक है। तो अभी ये इफ देन किधर आएगा, कंडीशनल में, इफ देन का सिंबल वो आएगा, ठीक है। तो symbolic form P and Q आएगा एंड बीच में तो इसके लिए पी आ रहा है, इसके लिए क्यू आ रहा है, एंड ये इफ देन के लिए एरो डालना है, ठीक है। तो ऐसे सॉल्व करना है। तो अब इसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम करते हैं, ओके ओके। तो अभी सेवेंथ वाला करते हैं। तो यहाँ पे Hima Das wins gold medal if and only if आया है, सी रन फास्ट। तो सबसे पहले इसको हम पी लेते हैं, ओके, एंड नेक्स्ट है सी रन फास्ट, इसको हम क्यू लेते हैं। तो symbolic form P and Q, ये पी एंड क्यू को लिखा हमने। अभी ये दोनों के बीच में क्या है, इफ एंड ओनली इफ से कनेक्ट किया है दोनों स्टेटमेंट को। इफ एंड ओनली इफ के लिए क्या आएगा, इफ एंड ओनली इफ के लिए क्या आएगा, वहाँ पे डबल एरो दिया है, ठीक है। तो ये ऐसे आएगा, ओके। तो ये है इसका सिंबॉलिक फॉर्म। अभी लास्ट वाला करते हैं, ओके। तो अभी सेवेंथ वन करते हैं। तो यहाँ पे x is not rational but is the square of an integer बोला है, तो ठीक है। तो लेट पी को हम एक्स इज नॉट रैशनल लेते हैं, ठीक है, एंड क्यू को x is square of integer लेते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो नॉट वर्ड है ये इसको हम कंसिडर नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये जो नॉट है इसको नहीं लिखना है, तो ये पी ऐसे आएगा, एक्स इज रैशनल, ओके। तो एक्स इज रैशनल ये वर्ड नहीं लिखना है, ठीक है। तो अभी सिंबॉलिक फॉर्म में जाते हैं। सिंबॉलिक फॉर्म क्या आएगा, यहाँ पे पी आएगा और यहाँ पे क्यू आएगा, ठीक है। तो अभी ये, ये स्टेटमेंट और ये स्टेटमेंट को बट, बट वर्ड से कनेक्ट किया, तो बट कितने आएगा, मैंने बताया था बट एंड में आएगा, यानी एंड का सिंबल वो आएगा। तो फॉर बट वर्ड के लिए सिंबल ये है, ठीक है, तो ये आएगा इधर, ओके। तो बड़े अभी ख़त्म नहीं हुआ है क्योंकि यहाँ पे नॉट बाकी है। नॉट कितने है, पी में है, राइट। एक्स नॉट किधर है, पी में है, तो इसके आगे अभी नॉट के लिए क्या सिंबल है, नॉट के लिए नेगेशन है, तो नॉट इसमें है, तो यहाँ पे नेगेशन डालना है। ये सिंबॉलिक फॉर्म है, ऐसे लिखना है, ठीक है। पी को एक्स इज रैशनल लेना है क्योंकि एक्स स्क्वायर ऑफ इंटीजर ये लिखो, फिर बट वर्ड के लिए ये आएगा, नॉट के लिए ये आएगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट एक्सरसाइज करते हैं।